हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही कमाल के बजट स्मार्टफोन्स जिनका रेट बहुत ही कम हो गया। एक तो दोस्तों आईकू का Z9x है, ये आपको अमेजोन पे काफ़ी सस्ता मिल रहा है साढ़े ग्यारह हज़ार के आसपास, और वीवो का T3x है दोस्तों, ये भी आपको फ्लिपकार्ट पे साढ़े ग्यारह हज़ार के आसपास मिल रहा है। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा दोनों में से आपको कौन सा लेना चाहिए, दोनों में क्या क्या खूबियाँ, क्या क्या कमियां हैं। और ये वीवो का T3x मेरे पास दोस्तों बिल्कुल ही लेटेस्ट कलर में, जो बिल्कुल ही लेटेस्ट लॉन्च हुआ है, तो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा, लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, और कुछ खरीदना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है अमेजोन का, वहाँ से ज़रूर खरीदिएगा दोस्तों। आपको जो है कोई लॉस भी नहीं होगा और आपको जो है दोस्तों मतलब थोड़ा सा चैनल का बेनिफिट हो जाएगा। iQoo Z9x के साथ फ़ोन मिल जाता है दोस्तों, अनबॉक्स करते फिर कवर दिया गया है, यूज़र मैनुअल मिलते हैं, टाइप सी केबल दी गई है दोस्तों वाइट कलर में, लेंथ और क्वालिटी जो है केबल की काफ़ी अच्छी है, तो आपको काफ़ी बढ़िया केबल दी गई है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये वाइट कलर में एक 44 वाट का फ्लैश चार्ज। तो चार्जर आपको जो है दोस्तों यहाँ पे 44 वाट का मिल जाता है कुछ इस तरीके के लुक में, जो कि काफ़ी बढ़िया दिया गया है। तो ये सारे जो है बॉक्स के बॉक्स के कंटेंट्स आपको मिलते हैं दोस्तों आईकू के Z9x के साथ। चलिए देखते हैं, अगर आप इतने ही बजट जो है दोस्तों वीवो का T3x खरीदते हैं और जो है दोस्तों उसका प्राइसिंग भी सेम ही है और और जो है वो लेटेस्ट कलर में आया, तो उसके साथ आपको कितना डिफरेंस देखने को मिलता है, वो किन चीज़ों में ज़्यादा अच्छा है इससे। तो वीवो के T3x को जैसे आप ओपन करते हैं बॉक्स को, सबसे पहले जो है दोस्तों आपको उसी तरीके से पैकिंग मिलती है, फ़ोन मिल जाता है रैपर के अंदर, जो हमारे पास है बिल्कुल ही लेटेस्ट कलर में, नया नया जो है दोस्तों ये कलर लॉन्च हुआ है। कवर मिल जाता है, इसके बाद दिए गए हैं दोस्तों कुछ यूज़र मैनुअल, फिर मिल जाती है आपको ये वाइट कलर में केबल, जिसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया, सेम केबल मिलती है। और चार्जर रखा हुआ मिल जाता है दोस्तों बॉक्स के अंदर, बिल्कुल सेम वही चौवालीस वाट का फ्लैश चार्ज। तो वही बॉक्स के कंटेंट्स आपको सेम मिल जाते हैं वीवो के साथ भी, जैसा आपको आईकू के साथ दिए गए हैं। दोनों स्मार्टफोन से इस चीज़ को लेकर दोस्तों बिल्कुल ही स्मार्टफोन जो है मतलब सेम टाइप के मिलते हैं, कुछ भी फ़र्क नहीं है ना चार्जर में, ना कवर में, ना केबल में। इस चीज़ में तो दोनों ही स्मार्टफोन्स अपनी अपनी जगह काफ़ी बढ़िया हैं, क्योंकि प्राइसिंग भी सेम है, कंटेंट्स भी सेम है। चलिए देखते हैं दोस्तों दूसरी चीज़ों में जो है अब वीवो का T3x ज़्यादा बढ़िया निकल कर आता है या फिर नहीं, क्योंकि लेटेस्ट कलर में आया है। तो ग्रीन कलर में है आईकू का Z9x, जो कि दोस्तों पहले से ही लॉन्च हुआ हुआ है, और जो है T3x में भी ऐसा कलर आता है ग्रीन सेम पैटर्न में। कैमरे का मॉड्यूल बस थोड़ा सा अलग है, इसमें जो है स्क्वायर शेप में कैमरा और T3x में जो है आपको राउंड शेप में कैमरा दिया गया है। लेकिन T3x का भी ये लेटेस्ट कलर आप देखिए दोस्तों, ब्लू कलर, जो कि बिल्कुल ही लेटेस्ट पैटर्न के साथ आता है, जो कि बहुत ही कमाल का लगता है। वीवो का T3x बहुत ही कमाल का स्मार्टफोन है, बहुत ट्रेंडिंग है, बहुत ज़्यादा लोग इसको पसंद करते हैं, क्योंकि जेन्युइनली क्वालिटी में बहुत ही तगड़ा फ़ोन है ये। और जो दोस्तों आपको जो आईकू के Z9x के अंदर भी डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया मिलता है, लेकिन अब मुझे जो है दोस्तों लेटेस्ट कलर में वीवो का T3x ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। आपको जो दोस्तों इन दोनों में कौन सा अच्छा लगा कौन सा नहीं, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको लेटेस्ट कलर में T3x ज़्यादा पसंद आया या फिर आईकू का Z9x green colour में ज़्यादा अच्छा लगा। बाकी दोस्तों दोनों फ़ोन्स को जो है ऑन कर लेते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो किसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छी दी गई है। वैसे दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर आपको सेम साइज़ में डिस्प्ले मिल जाती है, जो कि एक I P S full H D plus display है। तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर आईकू में भी वीवो में भी दोनों के अंदर आपको सेम टाइप की मिलती है। इस चीज़ को लेकर दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स आपको सेम टाइप के मिल जाते हैं। बाकी डिस्प्ले की क्वालिटी रियल लाइफ में आपको कैसी मिलती है, कलर्स वगैरह में कितना जो है फ़र्क आपको मिलता है, वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ।
तो यूज़ इंटरफेस जो है दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर आपको जो है सेम टाइप का मिल जाता है। तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर एक जैसे टाइप की दी गई है। यूआई जो है दोनों का बिल्कुल सेम है। फ्रंट से देखने में भी दोनों स्मार्टफोन्स बिल्कुल आपको सेम टाइप के मिल जाते हैं। बाकी जो है दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो रिफ्रेश रेट दिया गया है सेटिंग्स के अंदर जाके मैं आपको दिखाता हूँ इन दोनों फोन्स के अंदर आपको रिफ्रेश रेट कितना मिलता है। तो सिर्फ साढ़े ग्यारह हज़ार के बजट के आसपास जो है दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर आपको मिल जाता है वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट। तो स्मूथनेस आपको बहुत ही कमाल की मिलती है और इस चीज़ को लेकर भी दोनों स्मार्टफोन्स आपको सेम टाइप के मिल जाते हैं। ये चीज़ आपको दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया और एक जैसे टाइप की दी गई है। तो यहाँ पे भी आपको जो है दोस्तों फ़र्क देखने को नहीं मिलता। बाकी डिस्प्ले के कलर्स में कोई फ़र्क है या फिर नहीं, तो वो चीज़ मैं आपको करीब से दिखाता हूँ। दोनों फ़ोन्स की ब्राइटनेस बिल्कुल फुल करके करीब से मैं आपको इन दोनों फ़ोन्स का डिज़ाइन और जो है दोस्तों क्वालिटी को दिखाता हूँ दोस्तों आपको कैसी आपको मिलती है। तो इन दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको जो है पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन दिया गया है। ये चीज़ भी आपको दोनों के अंदर सेम टाइप की मिल जाती है। और एजिस बेजल्स अगर आप देखेंगे तो वो चीज़ भी आपको दोनों के अंदर बिल्कुल ही बराबर दिए गए हैं। तो डिस्प्ले की बात हो दोस्तों डिज़ाइन की या फिर साइज़ की या फिर क्वालिटी की, तो क्वालिटी भी आप देख सकते हैं। कलर्स में आपको कोई ऐसा मतलब बड़ा मेजर फ़र्क देखने को नहीं मिलता कि हाँ भाई टी थ्री एक्स ज़्यादा अच्छा है या फिर जी नाइन एक्स। दोनों ही स्मार्टफोन्स दोस्तों आपको मतलब काफ़ी कमाल के और एक जैसे टाइप के मिल जाते हैं। इतना बड़ा आपको डिफरेंस देखने को नहीं मिलता डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर। दोनों स्मार्टफोन्स काफ़ी बढ़िया और जो है दोस्तों एक जैसे टाइप के मिलते हैं। तो अगर आपको डिस्प्ले में रिफ्रेश रेट बढ़िया चाहिए या फिर साइज़ बढ़िया चाहिए या फिर डिज़ाइन, तो आप दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं। आपको ऐसे नहीं है कि इसमें ये खरीद लिया तो इसमें दिक्कत हो गई या वो ख़रीदना चाहिए था, ऐसे नहीं है। दोनों में आपको सेम टाइप की ही क्वालिटी मिलने वाली है। और जो है I P S full H D plus display दी गई है। वैसे इस बजट के अंदर एमोलेड डिस्प्ले तो बहुत ही कम स्मार्टफोन्स में देखने को मिल रही है। अब सेल में तो एक दो स्मार्टफोन आ भी रहे हैं बारह तेरह हज़ार के आसपास, जैसे Realme P one, Poco X six Neo, उनमें तो फिर भी जो है एमोलेड डिस्प्ले मिल रही है, लेकिन बहुत ही ना के बराबर एक दो ही स्मार्टफोन से दोस्तों जो अच्छे हैं तो उनके अंदर मिल जाती है। बाकी ज़्यादातर में तो I P S display है और इनके अंदर I P S होने के बाद भी जो है दोस्तों क्वालिटी काफ़ी कमाल की मिलती है, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। दोनों में से कोई सा भी खरीद लिया कि कलर्स वगैरह की या फिर ब्राइटनेस को लेकर काफ़ी कमाल के आपको मिल जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो है सिम की ट्रे दी गई है दोनों स्मार्टफोन्स में यहाँ पर, और ग्लॉसी फ्रेम मिलता है दोस्तों टी थ्री एक्स का इस ब्लू कलर में। बाकी ग्रीन और जो है इसका दूसरे कलर जो आते हैं ना उनमें उसमें जो है ग्लॉसी फ्रेम नहीं है, साइडों से चमकता नहीं है इतना ज़्यादा। और जो है सिम की ट्रे ऐसी मिलती है, दो सिम कार्ड फाइव जी के लगा सकते हैं। नीचे की तरफ charging port, speaker, mic, headphone jack, side में वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोनों में साइड में है। ऊपर से देखेंगे तो बिल्कुल ही प्लेन डिजाइन, इस तरफ कुछ नहीं दिया गया। दोनों फोन्स के अंदर आपको जो है दोस्तों चार जी बी रैम मिल जाती है, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज, तो ये चीज़ भी दोनों में एक जैसे टाइप की मिलती है। छः हज़ार एम एच की दोस्तों दोनों के अंदर आपको बैटरी मिलती है। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से आपको मिल जाएगा। ये चीज़ दोनों के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया और सिमिलर टाइप की मिलती है। चार्जर भी दोनों के साथ एक जैसे टाइप का ये चौवालीस वॉट का। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर आपको जो है कैमरा मिलता है फिफ्टी एम पी।
परफॉर्मेंस आपको दोनों के अंदर अच्छी मिलती है, लेकिन थोड़ा सा टी थ्री एक्स ज़्यादा बेटर है दोस्तों कैमरे को लेकर। और दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है एंड्रॉइड फोर्टीन ये चीज़ भी आपको दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया और सिमिलर टाइप की मिलती है। इसके अलावा दोस्तों बात करें प्रोसेसर के बारे में तो प्रोसेसर भी दोनों के अंदर आपको सेम ही दिया गया है स्नैपड्रैगन सिक्स जेन वन तो परफॉर्मेंस जो है दोस्तों वो भी आपको दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया और एक जैसे टाइप की मिल जाएगी। प्रोसेसर को लेकर दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं। ये चीज़ भी आपको दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया दी गई है कि परफॉर्मेंस आपको दोनों के अंदर काफ़ी तगड़ी मिलती है, क्योंकि प्रोसेसर दोनों ही स्मार्टफोन्स के अंदर आपको बहुत ही कॉम्पिटिटिव काफ़ी बढ़िया मिल जाता है और दूसरे ब्रांड्स के कंपेरिजन में भी। इतना बढ़िया प्रोसेसर जो है ना दोस्तों दूसरे ब्रांड्स में इतना जल्दी आपको देखने को नहीं मिलता। बहुत ही कम स्मार्टफोन्स ऐसे हैं जिनके अंदर आपको परफॉर्मेंस अच्छी मिलती है। बाकी जो है दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिल जाती है आईकू के जी नाइन एक्स में और लेटेस्ट कलर में वीवो के टी थ्री एक्स में। चलिए बात कर लेते हैं आपको फिर भी कौन सा खरीदना चाहिए, कौन सा नहीं। तो दोस्तों जो है प्राइसिंग जो है दोनों की सेम टाइप की आपको मिलती है। रैम और स्टोरेज जो है दोनों के अंदर आपको बराबर दी गई है। डिस्प्ले की क्वालिटी में हल्का फुल्का फ़र्क है। वैसे टी थ्री एक्स थोड़ा सा ज़्यादा बेटर लग रहा है कलर्स को लेकर ब्राइटनेस को लेकर थोड़ा बहुत ही डिफरेंस है, ज़्यादा बड़ा मेजर नहीं है। बाकी जो है दोस्तों डिज़ाइन को लेकर भी टी थ्री एक्स ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, क्योंकि अभी आया है बिल्कुल ही लेटेस्ट कलर में ब्लू कलर में और वॉलपेपर भी ब्लू ही लगा हुआ है पहले से ही तो और भी ज़्यादा जो है दोस्तों अट्रैक्टिव लग रहा है। इसी के साथ अगर आपको कैमरा बढ़िया चाहिए तो थोड़ा सा कैमरा आपको टी थ्री एक्स में ज़्यादा बेटर मिल जाता है। बाकी जो है प्रोसेसर आपको दोनों के अंदर सेम दिया गया है, बैटरी चार्जर दोनों के अंदर आपको सेम टाइप के मिल जाते हैं और दोनों के अंदर आपको एंड्रॉइड 14 दिया गया है। तो ज़्यादातर खूबियाँ जो है दोस्तों बैटरी चार्जर इसी के साथ रैम और स्टोरेज एंड्रॉइड वर्जन ज़्यादातर चीज़ें तो दोनों स्मार्टफोन्स में आपको सेम टाइप की मिलती है। लेकिन थोड़ा सा फिर भी जो है ना दोस्तों टी थ्री एक्स ज़्यादा बढ़िया, एक तो डिज़ाइन को लेकर ही और ज़्यादा अच्छा हो गया, ये लेटेस्ट कलर में आ गया और और जो है दोस्तों इसके अंदर आपको जो है थोड़ी सी कैमरे की परफॉर्मेंस और इसके अंदर आपको जो है दोस्तों ब्रांड वैल्यू भी ज़्यादा मिलती है, डिस्प्ले के कलर्स में भी थोड़ा बहुत फ़र्क है, ये ज़्यादा बेटर है। क्योंकि आईकू से ज़्यादा जो है दोस्तों वीवो पे ज़्यादा लोग जो है भरोसा करते हैं, वीवो का नाम ज़्यादा बड़ा आईकू से, इस वजह से जो है दोस्तों रीसेल करेंगे तो ज़्यादा बेनिफिट हो जाएगा। तो टी थ्री एक्स ही ज़्यादा बढ़िया है। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको दोनों में कौन सा अच्छा लगा, कौन सा नहीं, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए। और जो है दोस्तों इन दोनों स्मार्टफोन्स में या फिर किसी और भी स्मार्टफोन्स को आपको खरीदना है या कुछ और आइटम तो डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक है अमेजोन का, वहाँ से ज़रूर खरीदिएगा, चैनल का थोड़ा बेनिफिट हो जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।